अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम राव तौकीर है और आप देख रहे हैं Nankana Sahib News Views। आज का इंटरव्यू बड़ा मुख्तलिफ और बड़ा डिफरेंट है क्योंकि हमारे साथ एक यंग बैरिस्टर जो अभी अभी इंग्लैंड से बार एट लॉ करके आए हैं, बैरिस्टर साहब मौजूद हैं। बिल्कुल जी, हमारे साथ जो मेहमान इस वक्त मौजूद हैं, जो साहब मौजूद हैं, उनका नाम है Sultan Tariq Bajwa साहब। आप समझ गए होंगे नाम से, Sultan Tariq Bajwa साहब साबिक M P A Sangla Hill से जनाब तारिक महमूद बाजवा साहब के माशाल्लाह फर्जंद हैं और अभी अभी इंग्लैंड से बार एट लॉ की डिग्री लेके आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी सुल्तान साहब, क्या हाल है?
वालेकुम सलाम।
ठीक ठाक हैं आप?
मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएँ?
खैरियत से हैं? Sultan Tariq साहब, ये बताइए, क्या सियासत में आएंगे?
सियासत में आने का इरादा तो है मेरा, क्योंकि मुझे लगता है पाकिस्तान को इस टाइम ज़रूरत है एजुकेटेड पार्लियामेंटेरियंस की।
अच्छा। हम्म।
उसके अलावा जो आजकल हालात हो गए हैं पाकिस्तान के, I think young generation ही पाकिस्तान को आगे लेके जाएगी।
आ, तो आप कब आए हैं इंग्लैंड से, कितना अर्सा हुआ है?
मुझे भी दस दिन हुए इंग्लैंड से आए हुए।
दस दिन हुए हैं और आते ही आपने माशाल्लाह से वो जो सियासत है या अमली सियासत है उसका आगाज़ तकरीबन कर दिया, ट्रेनिंग जारी है आपकी।
जी जी। इरादा पहले से था मेरा, लंदन में भी एवन फील्ड के बाहर हम जाते रहे हैं, उधर भी इकट्ठे होते रहे हैं, तो इरादा पहले से था मेरा।
अच्छा अच्छा अच्छा, आप भी एवन फील्ड वाले हैं, ठीक है, ज़बरदस्त जी।
जी जी।
अच्छा, आप सियासत में आएंगे। आ, तो आपकी जो स्कूलिंग थी, इब्तदाई तालीम, वो कहाँ से?
जी। स्कूलिंग मेरी पहले फैसलाबाद बीकन हाउस से थी, फिर Lahore Beacon House defence campus से, उसके बाद मैं अपने ए लेवल्स में चला गया था इंग्लैंड।
अच्छा, ए लेवल ही आपने वहाँ से किया।
ए लेवल्स करके मैं इंग्लैंड चला गया था आगे, तो उधर से फिर डिग्री लेके भी वापस आया हूँ।
अच्छा, ए लेवल करके, ठीक। तो फिर अभी डिग्री लेके आए, अब दोबारा तो पढ़ने जाने का इरादा नहीं है किसी मुल्क में, कोई इससे आगे फर्दर स्टडीज़, कोई डॉक्टरेट, पोस्ट डॉक्टरेट?
नहीं, कोई प्लान नहीं है अब अब इंशाल्लाह इधर पाकिस्तान में ही हूँ।
ठीक है, अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारेंगे। या ये बताएं, अब तो माशाल्लाह आप सताईस अट्ठाईस साल के माशाल्लाह हो गए हैं, तो शादी वादी का इरादा भी होगा, लाजमी बात है, एक बाय नेचर है, हर इंसान इंसान ने करनी है और करनी भी चाहिए। शादी अपनी मर्ज़ी से करेंगे या फैमिली की मर्ज़ी से?
शादी का इरादा तो अभी ऐसा सच नहीं है, थोड़ा सा जितना डिले हो सकता है करेंगे, <laughs> बाकी घर वालों की मर्ज़ी से होगी, जैसे घर वाले चाहेंगे वैसे होगी।
अच्छा, घर वालों की मर्ज़ी होगी। माशाल्लाह आप बीकन हाउस लाहौर में एक बड़ी जगह पे पढ़े हैं, फिर आपने ए लेवल भी किया है और इंग्लैंड से बार एट लॉ भी किया है। कभी कोई कहीं पे दिल नहीं चाहा कि शादी कर ले, आखिर इंसान है, कोई है तो बता दें।
नहीं, बिल्कुल नहीं चाहा, कोई भी नहीं है, बिल्कुल घर वालों की मर्ज़ी से होगी।
अच्छा, घर वालों की मर्जी, प्योर पाकिस्तानी या एशियन आप कह लें कि पाकिस्तानी, बिल्कुल ठीक है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी है।
तो आपने अब तक कितने मुल्क देखे हैं इंग्लैंड के अलावा?
मैंने I think thirty thirty one countries मैंने विज़िट किए हैं।
थर्टी थर्टी वन कंट्री देखे माशाल्लाह।
जी जी।
यूरोप काफ़ी देख लिया होगा, सारा देख लिया होगा।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह।
कौन सा मुल्क सबसे अच्छा लगा पाकिस्तान के अलावा? ये तो मुझे पता है आपने कहना पाकिस्तान। <laughs>
पाकिस्तान के अलावा इंग्लैंड, फेवरेट है क्योंकि उधर आठ साल गुजारे हैं मैंने।
अच्छा।
सारी तालीम वगैरह उधर से हासिल की है, उधर रहा हूँ आठ साल। तो पाकिस्तान बहुत इंग्लैंड, लंदन।
इंग्लैंड में कौन सी जगह? सबसे लंदन में कौन सी जगह सबसे ज़्यादा?
लंदन में Hyde Park.
Hyde Park.
जी जी।
Hyde Park I been there the luckily मुझे भी इत्तेफाक हुआ हाइड पार्क जाने का और लोग उसे बड़ा पसंद करते हैं लंदन में हाइड पार्क को। तो अभी दोबारा अगर आपको जाने का मौका मिले तो आप वहीं जाना पसंद करेंगे।
उसी एरिया में कि स्टे करूँगा, जाऊँगा तो यही इरादा है मेरा।
हम्म। वैसे अगर पाकिस्तान के अलावा आपको कहीं ज़िंदगी गुजारने का मौका दिया जाए तो कहाँ रहेंगे?
जैसे मैंने पहले कहा है, इंग्लैंड ही आठ साल गुजारे हैं पहले उधर, तो अगर कभी मौका मिले तो उधर ही, नहीं तो पाकिस्तान ही हूँ मैं।
आइडियल कौन है आपका जिसको आप एडमायर होते हो, जिसको देखते हो, आप सोचते हो कि मुझे ऐसा होना?
पर्सनल आइडियल तो मेरे वालिद साहब, ठीक है।
सही।
उसके अलावा मैं क्रिकेट खेलता हूँ, लंदन में भी खेलता रहा हूँ, तो पॉलिटिक्स साइड पे रख के भी इमरान खान आइडियल है।
सही। अच्छा।
उसके बाद क्रिकेट में ही शाहिद आफरीदी आइडियल है मेरे।
सही।
तो ये दो मेरे, एक पर्सनल आइडल और एक इस
ज़्यादा प्यार वालदा मोहतरमा से मिला या वालिद मोहतरम से?
<laughs> दोनों से बराबर ही मिला है।
दोनों से बराबर मिला, ठीक है।
जी जी।
और ज़्यादा प्यार बहन भाइयों में किससे है?
सबसे बराबर।
नहीं, थोड़ा बहुत तो हो।
नहीं नहीं, सबसे बराबर प्यार है।
चलें ठीक है, फिर ऐसा करेंगे, ये बात हम इनसे ऑफ the record पूछ लेंगे क्योंकि ये तो ऑन एयर चली जाएगी तो ये मुनासिब नहीं है, फिर बहन भाइयों में आपस में हो जाए।
जी जी।
चलें ठीक है जी, आपको सबसे प्यार है और होना भी चाहिए, बहन भाइयों में आपस में प्यार होता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो होता ही है जी, कोई ज़्यादा करीब होता है जिससे आदमी शेयर कर लेता है।
छोटों से ज़्यादा ही होता है ना, सबसे छोटी से फिर सबसे जी जी। छोटी बहन सबसे, उससे तो सबसे ज़्यादा ही होता है, बच्चों से ज़्यादा प्यार होता है। तो वैसे
मैं अदाकार नहीं, मैं अदाकारा पूछूंगा आपसे कि आपको अदाकारा कौन पसंद है?
अदाकारा मूवीज़ पे डिपेंड करता है, कोई एक्टिंग वाइज मैं बता सकता हूँ।
पाकिस्तान पाकिस्तान।
<laughs> एक्टिंग वाइज मैं बता सकता हूँ, तो acting wise I think Pakistan में माहिरा खान,
अच्छा सही।
बस।
क्या ये मुमकिन है कि आपके वालिद मोहतरम तारिक महमूद बाजवा साहब को अगर एमएनए का टिकट मिलता है पार्टी की तरफ से तो आप उनके साथ एमपीए का टिकट भी सेम टाइम उसी वक्त ले लें उन, क्योंकि उनको भी तो दो लोग नीचे चाहिए होंगे ना, ऐसे पॉसिबिलिटी है?
<laughs> जी जी। इरादा मेरा है पॉलिटिक्स का, लेकिन बाकी जो जैसे पार्टी चाहेगी और जैसे वो चाहेंगे सारा अपनी पॉलिटिक्स देख के वैसे करेंगे।
बिल्कुल ठीक है, अपने
मेरा इरादा है, लेकिन जब सिचुएशन ठीक हुई उस हिसाब से होगा।
अपने वालिद साहब के उसके मुताबिक।
जी जी, वैसे ही होगा।
माशाल्लाह आपका जो जवाब है वो लग रहा है कि फ्यूचर में डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहब में एक और अच्छे पॉलिटिशियन का जो है वो इजाफा होने जा रहा है।
Thank you.
तो आप आपको मौका मिलता है, आप असम्बली जाते हैं, आपको इख्तदार मिलता है, सबसे पहले आपका क्या ख्याल है, क्या करेंगे, क्या माइंड है, क्या होना चाहिए?
पहले तो जो पाकिस्तान के इस टाइम हालात हो चुके हैं इकॉनमी वाइज, अगर इकॉनमी वाइज देखें वो काफ़ी ज़्यादा काम ख़राब है। मैंने जैसे लॉ पढ़ा है, लीगैलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है।
लॉ के अलावा भी तो आपने डिग्रीज की हैं, आप IT में भी माशाल्लाह।
जी जी, मैंने कंप्यूटर साइंस किया था सबसे पहले, फिर मैंने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट परस्यू किया आगे अपनी एमएससी में।
हम्म, हम्म, हाँ, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, बिल्कुल।
उसके बाद मैंने लॉ कन्वर्जन कोर्स किया, वो जीडीएल था, that's equivalent to LLB.
हम्म, हम्म, फिर बार एट लॉ ऑफ कोर्स जी बिल्कुल।
फिर मैंने बार एट लॉ किया अभी। जी जी।
अच्छा खैर आप फिर इकॉनमी की बात कर रहे थे।
तो इकॉनमी वाइज और जो इस टाइम जैसे क्रिप्टो करेंसी पूरी दुनिया में इस टाइम स्टैंडर्डाइज हो गई है तो पाकिस्तान में कोई इसका नाम भी नहीं लेता, वो कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग होती है इससे ये होता है।
हम्म। अब पाकिस्तान में तो इसके खिलाफ बड़ा डराया जाता है और पिछले दिनों कुछ गवर्नमेंट की तरफ से भी पाबंदियां थी उस बारे में।
वो लॉन्ड्रिंग बचाने के लिए डराया जाता है और तो कुछ भी नहीं है, उससे कोई लॉन्ड्रिंग नहीं होती।
अच्छा पूरी दुनिया इस पे
अभी तीन चार दिन पहले इंग्लैंड में भी लीगल हो गई है, जर्मनी में ऑलरेडी लीगल है, स्विट्ज़रलैंड में लीगल है, तो पाकिस्तान में क्यों नहीं?
सही। अच्छा मेरा सवाल फिर वही है, फिर उसके बाद मैं आपसे आईटी से रिलेटेड एक सवाल करूंगा।
जी जी।
ये बताइए कि प्रायोरिटीज़ क्या होंगी अपने हल्के के लिए आपकी, आप क्या समझते हैं कौन सी चीज़ ऐसी?
हल्के की जी जी। हल्के के लिए आई थिंक इधर अच्छे कॉलेजेस की और ज़रूरत है, पढ़ाई पे फोकस करेंगे, एजुकेशन सबसे पहले आएगी।
एजुकेशन सही
अगर आपकी आवाम एजुकेटेड है फिर ही आपका मुल्क तरक्की कर सकता है।
सही।
उसके अलावा बाकी जो तामीराती काम होते हैं उन पर फोकस करेंगे सारा। मेन एम मेरा infrastructure, I think main aim is education.
इंफ्रास्ट्रक्चर पे आप तवज्जो देना चाहेंगे, educational Infrastructure, बिल्कुल ठीक है। अच्छा ये बताइए पूरी दुनिया आईटी से बहुत पैसे कमा रही है, इवन हमारा जो पड़ोसी मुल्क है वहाँ पे तो दुनिया जहान के जो है वो चीज़ें आ गई हैं और कंपनीज आ गई हैं, तो इस बारे में क्या कहेंगे, हमें क्या करना चाहिए इस मुल्क में?
जी जी। हम पाकिस्तान में तरजीह नहीं दे रहे इसे सॉरी कंप्यूटर को बिल्कुल भी अभी भी नहीं दे रहे हम।
अभी भी तरजीह नहीं दे रहे।
India I think number one पे चला गया इन सॉफ्टवेयर हाउसेस। पाकिस्तान में लाहौर में काफ़ी सॉफ्टवेयर हाउसेस है जो बंद हो गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान में इंपॉर्टेंस नहीं देते इस चीज़ को। पाकिस्तान में जो फ्रीलांसर है वो पैसे नहीं मंगवा सकता, पेपैल हम अलाउ नहीं कर रहे इधर, तो हमारे पास मोड ऑफ पेमेंट्स ही नहीं है, जिसकी वजह से हम तरक्की कर ही नहीं रहे इस फील्ड में।
सही।
जी
चलें, अगर अल्लाह आपको मौका देता है और आप असम्बली में आते हैं तो आप लॉ को भी समझते हैं और आप आईटी को भी समझते हैं, तो इस पर लेजिस्लेशन और इस पर कानून साजी और ये सारा कुछ, तो फिर आप उम्मीद है ज़रा ज़्यादा अच्छे तरीके से कर लेंगे, क्या ख्याल है?
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह ज़रूर, अगर मौका मिला ज़रूर करेंगे।
चलें आ, हम एक आखिर में ओपन कैमरा सवाल छोड़ते हैं, आपके दिल की कोई बात हो या कोई आप मैसेज देना चाहें किसी को भी, बेशक अपनी कौम को मैसेज दे लें, बेशक किसी अपने प्यारे को मैसेज दे लें, तो आप वो बात कर सकते हैं प्लीज़।
कौम को मुझे लगता है यही मैसेज है कि हम हक और सच के साथ खड़े हों। हमें जैसे पूरी दुनिया आप देखते हैं वो आ, सिर्फ मुसलमान नहीं है लेकिन इस्लाम की सारी वो टीचिंग फॉलो करते हैं, ठीक है, और हम झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं, तो आई थिंक उससे हमें परहेज़ करना चाहिए।
बिल्कुल ठीक।
That's it, thank you.
बड़ी खूबसूरत बात की जी Sultan Tariq Bajwa साहब ने कि हमें झूठ, फरेब और धोखाधड़ी से परहेज़ करना चाहिए, क्योंकि ना सिर्फ इस्लाम ने बल्कि दुनिया के हर मज़हब ने इस बात से मना फरमाया है। अल्लाह करे कि पाकिस्तान में नेक सालेह और बेहतरीन क़यादत इस कौम को, इस मुल्क को और हम सबको मयस्सर आए। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाअल्लाह फिर किसी वक्त आपसे बात होगी। बहुत शुक्रिया।